हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप गौड़ और आप देख रहे हैं PRADEEPS Biology। अगर आप neet 2025 की preparation करते हैं और आप भी कंफ्यूज हैं कि सर neet 2025 के लिए हम कौन सा सिलेबस पढ़ें, सिर्फ जो न्यू NCERT में दिया गया है वो सिलेबस पढ़ें या फिर कुछ ऐसी चीजें हैं जो न्यू NCERT में नहीं है बट एनटीए के सिलेबस में है जो neet में आती हैं, क्या उनको पढ़ें, या फिर हमारे जो कोचिंग मॉड्यूल्स दिए गए हैं हमको कोचिंग के थ्रू उनमें आउट ऑफ NCERT बहुत ज्यादा है और हमारे टीचर कहते हैं कि सर आउट ऑफ NCERT भी क्वेश्चन आते हैं, तो बड़े कंफ्यूज से हैं, तो क्या करें हम, आपके लिए बेस्ट क्या हो सकता है वो मैं आपको बता रहा हूं। देखिए, एक्चुअल में neet का syllabus by NTA कंफर्म होगा दिसंबर में। उससे पहले आपको क्या करना है, सिर्फ जो न्यू NCERT है उसी को पढ़ना है। ध्यान से सुनिए, जो न्यू NCERT है बस उसको ही पढ़ना है, जो टॉपिक न्यू NCERT में नहीं है उसको नहीं पढ़ना है। पहली चीज समझिए आप। दूसरी चीज, सर कुछ क्वेश्चन जो हैं वो आउट ऑफ NCERT आते हैं, बिल्कुल आते हैं, लेकिन आप देखिए आउट ऑफ 100 बायोलॉजी के एक रेयरली दो क्वेश्चन आते हैं एक्स्ट्रा, और आउट ऑफ 100 सिर्फ आपको कितने करने हैं, 90 क्वेश्चन करने हैं, 10 तो ऑप्शनल है, ठीक है। और वो दो क्वेश्चन कहां से आएंगे वो आपको नहीं पता है, लेकिन बाकी के आउट ऑफ 100 98 क्वेश्चन सिर्फ आपको NCERT से आएंगे, ये बातें कंफर्म है। तो दो क्वेश्चन के लिए आप बहुत सारा आपको सिलेबस पढ़ने की जरूरत नहीं है। 98 क्वेश्चन के लिए फिक्स सिलेबस जो है वो है NCERT, क्लियर है। और रही बात मॉड्यूल की, कि जो हमें कोचिंग से मॉड्यूल मिलता है उसमें इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा है, यहां वहां की है, तो उसे बिल्कुल पढ़ने की जरूरत नहीं, क्योंकि मैं आपको बता दूं, आप देखिए उनसे कितनी बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये पहले आप देखिए पी वाई क्यू उठाइए, वहां पर देखिए कितनी बार क्वेश्चन पूछे गए हैं और उनके आने के चांसेस कितने हैं, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक दो क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं आउट ऑफ NCERT, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि नहीं पूछे जाते, लेकिन आप एक दो क्वेश्चन के लिए आप पूरा पूरा सिलेबस बदल दें अपना, आप ढूंढते फिरें कुछ ज्यादा ही एक्स्ट्रा, हर एक चैप्टर में बहुत ज्यादा पढ़ रहे हैं एक्स्ट्रा, तो बिल्कुल नहीं, ऐसा करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। सेकंड थिंग, कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो न्यू NCERT में नहीं है बट एनटीए के सिलेबस में है, जैसे अगर हम बात करें प्लांट की फैमिलीज, ठीक है, क्रूसीफेरी, सोलानेसी, ये सब दिया गया था। हालांकि 24 में वहां से एक भी क्वेश्चन नहीं आया था, फ्रॉग से भी कोई क्वेश्चन नहीं आया था, लेकिन वो सिलेबस का पार्ट है। बट आपको पता होना चाहिए कि 2025 के लिए जो एक्चुअल में सिलेबस है वो रिलीज किया जाएगा दिसंबर में। तब तक आप 11th और 12th की NCERT बुक को ही फॉलो करिए, ठीक है। अगर कुछ एक्स्ट्रा आता है तो वो बहुत ज्यादा नहीं होगा, आप उसे कवर कर सकते हैं, ठीक है। अगर पहले से ही आपने बहुत सारा एक्स्ट्रा पढ़ लिया तो फिर वो आगे आपको कोई भी उससे बेनिफिट होने वाला नहीं है, ठीक है। तो बस आपको क्या करना है, NCERT ही पढ़नी है। दिसंबर में जब सिलेबस कंफर्म होगा उसके अकॉर्डिंग हमें आगे बढ़ना है। क्लियर है? तब तक आप क्या करिए, चैप्टर पढ़िए। चैप्टर के बाद क्या करिए आप, उसके एमसीक्यू सॉल्व करिए, पीवाईक्यू सॉल्व करिए। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर कुछ वीडियो सर्कुलेट हो रही हैं यूट्यूब पे जिसमें ये बोला जा रहा है कि एनसीईआरटी में कुछ चीज़ें रॉन्ग हैं, कुछ करेक्शन की ज़रूरत है। बिल्कुल करेक्शन की ज़रूरत है। जैसे मैं आपको बता दूं, सेल यूनिट ऑफ लाइफ में आप जाएंगे तो वहां पर साइटोप्लाज्म को लेकर के दो कॉन्सेप्ट दिए गए हैं। जैसे कि एक जगह पर बोला गया है जो साइटोप्लाज्म होता है वो सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स है, और दूसरी जगह बोला गया है कि ये फ्लूइड मैट्रिक्स है। तो दोनों में से करेक्ट क्या है? सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स है, ये करेक्ट है। और एनसीईआरटी ने भी बोला कि आने वाले एडिशन में हम उसे करेक्ट कर लेंगे। या फिर अगर बात करें आप रेस्पिरेशन इन प्लांट में अगर आप जाएं तो वहां पर ईटीसी, वहां पर थ्योरी में दिया गया है कि four hydrogen F one F naught particle से पास आउट होते हैं तब जाकर के एक एटीपी का फॉर्मेशन होता है, बट डायग्राम में सिर्फ दो हाइड्रोजन को दिखाया गया है। नेफ्रॉन, एड्रिनल ग्लैंड की लोकेशन, फिर ठीक है, फिर उसके बाद क्लास ट्वेल्थ में अगर हम बात करें इवोल्यूशन, तो उसमें भी छोटे मोटे कुछ ऐसे डाटा हैं जो कि थोड़ा सा एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं, तो उसको एनसीईआरटी ने बोला कि हम करेक्ट कर लेंगे। लेकिन मैं बोल रहा हूं छोटी मोटी चीजों के लिए आप इंटायर सिलेबस को चेंज नहीं कर सकते, इस चीज को ध्यान दीजिए। छोटे मोटे करेक्शन होंगे तो वो आप कर लेंगे। तब तक हार्डकोर आपको फॉलो करनी है सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी। अगर आप मुझसे सिंपल वर्ड में पूछे क्या पॉसिबल है सिर्फ एनसीईआरटी को पढ़ करके neet को क्लियर करना, तो जी हां बिल्कुल। बस एनसीईआरटी को आप ठीक से पढ़िए, डिकोड करिए, अपने वर्ड में लिखिए, सारी चीजें करिए। बाकी बहुत जल्दी ही मैं वीडियो आपके लिए लाने वाला हूं। किसी अदर टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए, मैं आपके लिए उस पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो बनाकर प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।